Good morning all of you. So basically आज हम लोग देखने वाले हैं कि सामाजिक एंड धार्मिक सुधार आंदोलन और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। और यहाँ पे गैस मैं बात करने वाला हूँ कल कल हम अठारह सौ पचासी देखने वाले हैं और कल कांग्रेस की स्थापना देखेंगे। इससे पहले आज हम दो टॉपिक कवर करने वाले हैं गैस, एक सामाजिक सुधार धार्मिक सॉरी सम, सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन और इसके बाद देखने वाले हैं कांग्रेस जो पहले काफ़ी सारे संस्था भी थी और बाद में गैस कांग्रेस बनी है तो हम वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो आज दो टॉपिक कवर करेंगे, तो देखते हैं आगे की ओर। और जैसे कि आप लोगों को पता है हिस्ट्री में लिखा बहुत कुछ होता है, बट यहाँ पे हम क्या डिस्कस करने वाले हैं फैक्ट, ठीक है। तो ये कुछ आप इमेज देख सकते हैं, ये है राजा राम मोहन राय और गैस इसका काफ़ी ज़्यादा योगदान था किस क्षेत्र में, तो गैस सामाजिक एंड धार्मिक सुधार आंदोलन में काफ़ी ज़्यादा योगदान था। हाल ही का इन्होंने का जो योगदान शिक्षा के क्षेत्र में भी काफ़ी रहता है। तो देखते हैं आगे की ओर। एंड गैस यहाँ पे हम पहली पॉइंट का बात करें तो भारतीय प्रथम भारतीय भारत में समाज को व्यापक बुराइयों का विरोध में आंदोलन किया था। इसके कहने का मतलब है कि राजा राम मोहन राय प्रथम भारतीय था जिसने भारत में भारतीय समाज में काफ़ी ज़्यादा समाजों में बुराइयां हो रहा था उनका विरोध किया था, ठीक है। तो क्वेश्चन अक्सर आपके एग्जाम में पूछा भी जाता कि ऐसा कौन प्रथम व्यक्ति था, कौन प्रथम व्यक्ति था जिसने भारत समाज में बुराइयों का विरोध किया था, तो आपके ऑप्शन होगा राजा राम मोहन राय, तो आप ठीक लगा सकते हैं। और उसका उन्हें काफ़ी उपाधियाँ भी दिया गया था, क्यों? क्योंकि उन्होंने कई सामाजिक एंड धार्मिक आंदोलन के लिए बहुत ही कुछ योगदान दिया था, तो उन्हें कई सारा उपाधियाँ सभी उपाधि भी दिया गया था। जैसे कि इन्हें कैसे भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता था, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर भी, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी कहा जाता था, आधुनिक भारत का पिता भी कहा जाता था और प्रथम आधुनिक पुरुष भी कहा जाता था। आपके मतलब जो क्वेश्चन होता है आपको इस तरह भी पूछा जा सकता है कि प्रथम आधुनिक पुरुष किसे कहा जाता था, आपके ऑप्शन में होगा राजा राम मोहन राय, तो आप टिक लगा सकते हैं। ये सारा पॉइंट को आप याद कर सकते हैं गाइस, ये सारा फैक्ट बात है, ठीक है। तो इस सारा को आप लोग एक बार दो बार आप लोग वीडियो देखिएगा तो एटलीस्ट आपको याद हो जाएगा। इसने गाइस एक आत्मीय सभा का भी बेसिकली बेसिकली स्थापना किया था राजा राम मोहन ने, और कब किया था तो 1800 बेसिकली गाइस 15 में किया था। तो इनका थोड़ा सा डेट नहीं पूछता है, बट आत्मीय सभा का स्थापना किसने किया था, तो आपके ऑप्शन होगा राजा राम मोहन राय। तो ये ज़्यादा पूछता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ज़्यादा याद रख सकते हैं। नो इसका उद्देश्य क्या था, तो जाहिर सी बात है समाज सुधार के लिए ही बेसिकली कुछ न कुछ उसका उद्देश्य हुआ, क्योंकि टॉपिक ही यही है समाज सुधारक, ठीक है। तो इसका उद्देश्य क्या था गाइस, हिंदू धर्म में एकेश्वरवादी मतों का प्रचार करना, ठीक है, ये कुछ इसका उद्देश्य था। और यहाँ पे हम देखते हैं गाइस नेक्स्ट पॉइंट अकबर द्वितीय आता है, और अकबर द्वितीय गाइस राजा राम मोहन राय को राजा का उपाधि देता है, याद रखें। राजा राम मोहन राय का पहले क्या नाम था गाइस, राम मोहन राय नाम था। अकबर द्वितीय आता है और फिर उन्हें राजा का उपाधि देता है, क्यों? क्योंकि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया था धार्मिक सामाजिक सुधारों के लिए। और यहाँ पे हम बता दें गाइस, आपसे क्वेश्चन पूछा भी जाएगा, राजा राम मोहन राय को राजा का उपाधि किसने दिया था, तो अकबर द्वितीय ने दिया था। और अपने दूतों के रूप में 1830 में राजा राम मोहन राय को तत्कालिक ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था। अब राजा राम मोहन राय काफ़ी सारा भाषा जानते थे गाइस, एक भाषा नहीं कई सारा भाषा भी वो जानते थे। तो उनको क्या किया था गाइस, अकबर द्वितीय ने बेसिकली कहाँ पे भेजा था, ब्रिटिश भेजा था मतलब। और इसका उद्देश्य क्या था गाइस, क्योंकि ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि भारत में किसका शासन चल रहा था अभी 1830 में, तो गाइस अंग्रेज का शासन चल रहा था और वो काफ़ी ज़्यादा अत्याचार कर रहे थे, ठीक है ना, कई तरीका से शोषण करते थे। तो उसी को यही बात लेके ब्रिटिश भेजे थे कि इंडिया में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। नौ इसकी मृत्यु हो जाती है कहाँ पे, तो गैस इंग्लैंड में इसकी मृत्यु हो जाती है। इंग्लैंड कहाँ पे, तो ब्रिस्टल में। कब, तो 27 सितंबर को हो जाती है। और बेसिकली गैस मैं बात करूँ तो राजा राम मोहन राय अंग्रे-, अंग्रेजी शिक्षा का काफ़ी ज़्यादा वो क्या करते थे गैस, फेवर में रहते थे, मतलब उसके पक्ष में रहते थे। और वो काफ़ी विरोध क्या करते थे मूर्ति पूजा को, बाल विवाह को, सती प्रथा को। तो याद रखिए क्वेश्चन पूछा भी जाएगा कि मूर्ति पूजा का विरोध कौन कर रहे थे, तो राजा राम मोहन राय आपके ऑप्शन में होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रख सकते हैं गैस। ये है दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट पॉइंट का हम देखेंगे दयानंद, कुछ इतना पॉइंट गैस आपका राजा राम मोहन राय से एक महत्वपूर्ण था, ठीक है। तो इस सारा पॉइंट को आप, आप याद कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। सारा फैक्ट बात ही मैं मेंशन किया हूँ उस पर ना। ये देखते हैं गैस दयानंद सरस्वती, और दयानंद सरस्वती ने ही गैस आर्य समाज का भी बेसिकली स्थापना किया था। और यहाँ पे हम थोड़ा सा एक चीज़ बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं पाखंड खंडित पताका लहराया था। अब उसका भी उद्देश्य एक ही था, कहीं ना कहीं धार समाज में काफ़ी ज़्यादा क्या हो रहा था गैस, अत्याचार होता, बुराइयाँ हो रहा था, था उनको आ, मतलब समाप्त करने के लिए बेसिकली उन्होंने एक पताका लड़ाया था। कहाँ पे, तो आगरा में लड़ाया था। कब लड़ाया था, तो अठारह सौ सड़सठ में। डेट नहीं याद रखना, ये याद रखना, ठीक है। पाखंड खंडित पटाखा लड़ा किसने लड़ाया था, तो आपके ऑप्शन होगा दयानंद सरस्वती। कहाँ पे लड़ाया था, तो आगरा में लड़ाया था। तो ये सारा बात आप याद रख सकते हैं। और उसका एक पुस्तक था, उसका नाम क्या था गाइस, सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक किससे संबंधित है, तो आपके ऑप्शन होगा दयानंद सरस्वती से। इसका एक प्रसिद्ध कथन भी था, कथन का नाम क्या था, तो अच्छा शासन और सुशासन की स्थापना नहीं, ठीक है। ये इसका क्या था गाइस, कथन था। और आर्य समाज का बेसिकली ये संस्थापक भी माना जाता है। और कब किया था गाइस, तो अप्रैल 1875 में किया था। और कहाँ किया था, तो मुंबई में किया था, ठीक है। बम्बई में किया था, पहले बम्बई होता था। और उद्देश्य क्या था, तो प्राचीन वैदिक धर्म को शुद्ध रूप से पुनः स्थापित करना। जैसे कि ऑलरेडी हम लोग पढ़ रहे थे पहले क्या था गाइस, बौद्ध धर्म, जैन धर्म था, तो काफ़ी ज़्यादा पहले गाइस यहाँ पे कुछ आदमी ज़्यादा ही इस समय आ, मतलब आ, आ, जैसे कि बौद्ध हो जैन हो, उसमें कुछ ज़्यादा ही लीन हुआ करता था। बट ब्रिटिश साम्राज्य आया, उस सबको थोड़ा थोड़ा कम करते गया। और फिर जो अपना आ, उनका जो धर्म था उनका कुछ ज़्यादा ही प्रचार प्रसार या और भी कई तरीका के शोषण क्या करता था। तो उसका उद्देश्य यही था कि जो प्राचीन वैदिक धर्म था उनको बेसिकली पुनः स्थापित करना, जो पुराने वाले बातचीत था उनको, जो पुराने वाले जो धर्म था उनको पुनः स्थापित करना। और मुख्यालय कहाँ पे था गाइस, लाहौर में था।
डेट नहीं याद रखना है। और बेसिकली इसका नारा था, क्या नारा था? तो पुनः वेद की ओर लौटो, लौट चलो, तो ये इसका नारा था, याद रखिएगा। इन्हें उपाधियाँ दिया गया था किस चीज़ का? तो भारत का मार्टिन लूथर किंग का। पूछा भी जाएगा किसे भारत का मार्टिन लूथर का उपाधियाँ दिया गया था, तो आपके ऑप्शन होगा दयानंद सरस्वती, तो आप टिक लगा सकते हैं। और स्वराज शब्द का सर्वप्रथम, स्वराज शब्द का सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया था? तो गैस दयानंद सरस्वती ने ही किया था, ठीक है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, हिस्ट्री का भी पार्ट है, तो ये कुछ याद रख सकते हैं ना। उसके बाद कौन होता है गैस? आर्य समाज। ऑलरेडी आप लोग जानते हैं कि आर्य समाज क्या होता है गैस, दयानंद सरस्वती ही करता है, बट इसका मृत्यु हो जाता है। मृत्यु होने के बाद क्या होता है गैस, दो पार्ट में बढ़ जाता है। अब दो पार्ट में बढ़ जाता है, प्रथम गुट और सेकंड द्वितीय गुट में, तो दो पार्ट में बढ़ जाता है। और जो पहला वाला पार्ट होता है वो सपोर्ट करता है वेस्टर्न शिक्षा का। और जैसे कि आप देख सकते हैं लाला लाजपत राय, इसका जो सपोर्ट कौन कर रहे थे? तो लाला लाजपत राय करते हैं, हंस राज कर रहे थे। और इस दोनों ने मिलकर क्या किया था कि दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की भी स्थापना करवाया था। तो इस चीज़ को याद रख सकते हैं। और जो द्वितीय गुट था वो विरोध कर रहे थे किस चीज़ का, जो वेस्टर्न शिक्षा था उसका ना। अब यहाँ पे देखते हैं कौन कौन इसका विरोध कर रहे थे, तो स्वामी सत्यानंद और लेखराज मुंशीराम। और उसने क्या किया था गैस, एक गुरुकुल की स्थापना किया था कब, तो 1902 में, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रख सकते हैं ना। आप देखते हैं गैस प्रार्थना समाज आता है और बेसिकली इसका स्थापना कब होती है, तो मुंबई में होती है, अठारह सौ सड़सठ में होती है, ठीक है। और संस्थापक कौन होता है गैस, आत्माराम पांडुरंग होता है। प्रेरणा क्या होता है, तो केशव चंद्र के सेन से, ठीक है। मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो जाति प्रथा का विरोध करना और स्त्री पुरुषों के विवाह के आयु में वृद्धि करना, विधवा और विवाह एवं स्त्री का शिक्षा का प्रोत्साहन करना, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं ना, ये सारा जो काम हो रहा है कहीं ना कहीं समाज के लिए ही हो रहा है गाइस। हाँ, तो ये चीज़ थोड़ा सा आप जितना भी गाइस फैक्ट है तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं ना। इसके बाद कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, जैसे कि देव समाज का बेसिकली किसने संस्थापक था, तो शिव नारायण अग्निहोत्री था, तो इस चीज़ को याद रख सकते हैं। सत्य शोधक समाज का स्थापना कौन था, तो ज्योति ज्योतिबा फूले था। धर्म सभा का संस्थापक कौन था, तो राजा राधाकांत देव था। यहाँ पे आप देख सकते हैं राधा स्वामी का बेसिकली संस्था का उसका स्थापना किसने किया था, तुलसीराम और शिव दयाल किया था। और आंदोलन संस्था का स्थापना किसने किया था, तो स्वामी जी महाराज ने किया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया था, तो विवेका स्वामी विवेकानंद ने किया था। तत्व बोधिनी सभा का स्थापना किसने किया था, देवेंद्र नाथ टैगोर ने किया था। बहुजन समाज का स्थापना किसने किया था, तो मुकुंद पाटिल शंकर राव ने किया था। वीडो रिमियोजो बेसिकली स्थापना किसने किया था, रिमेरियोज रीमेरिज विष्णु परशुराम ने किया था। और एसोसिएशन का स्थापना किसने किया था? शास्त्री पंडित ने किया था। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा एक बार याद भी रख सकते हैं हाईलाइट करके, ठीक है। देखो यहाँ से भी गैस कुछ कुछ जैसे कि ये अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। वेद समाज अक्सर पूछा जाता है। आ, यहाँ पे हम बात करें गैस रामकृष्ण मिशन, तो ये सब अक्सर पूछा जाता है जब आप टेस्ट वगैरह जब जैसे कि आप लोग ज्वाइन करिएगा Paid Group, तो वहाँ पे गैस सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। मैं अक्सर जो क्वेश्चन लेता हूँ गैस जो प्रीवियस ईयर हो मैक्सिमम क्वेश्चन, और इसके बाद नया नया भी क्वेश्चन हम एटलीस्ट आप लोग को देते हैं। और क्योंकि एक साल हमें आपके साथ रहना होता है तो हम क्वेश्चन को कई तरीका से आप लोग को घुमा के पूछते हैं, ठीक है। नाउ यहाँ पे हम बात करें गैस नेटिव मैरिज एक एक्ट आता है और, और कब आता है गैस तो 1872 में पारित होता है और ये केशव चंद्र के प्रयास से बेसिकली पारित किया जाता है। और उसका बेसिकली क्या होता है गैस विवाह के एक प्रावधान होता है उसमें लड़कों की जो न्यूनतम आयु है वो 18 साल कर देता है और लड़की का जो न्यूनतम आयु है वो 14 वर्ष कर देता है, ठीक है। और इसके अन्य नाम से क्या नाम से जानते हैं गैस ब्रह्म विवाह अधिनियम के नाम से भी हम उन्हें जानते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप याद रख सकते हैं नो। इसके बाद गैस यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारा संस्थापक जैसे कि ब्रह्म समाज, जैसे जो भी हम पढ़े यहाँ पे गैस इनके बारे में मेंशन है। ब्रह्म समाज राजा राम मोहन ने किया था, वेद समाज केशव चंद्र सेन ने किया था, परमहंस मंडली दादा यहाँ पे दादो पांडुरंग ने किया था, और प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग ने किया था, आर्य समाज दयानंद सरस्वती ने किया था, और रामकृष्ण दयानंद स्वामी विवेकानंद ने किया था। तो ये सारा आप एक तरीका से याद रख सकते हैं। सामाजिक एंड धार्मिक आंदोलन, ठीक है। और नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे देखिए गए कांग्रेस से पूर्व कई सारा राजनीतिक संस्थाएँ बेसिकली स्थापना किया गया था और उसके बाद गैस कांग्रेस का स्थापना हुआ था, ठीक है। तो इससे पहले कौन था गैस, यहाँ पे हम देख सकते हैं जो फैक्ट है वही देखेंगे। बंग भाषा प्रकाशित सभा का स्थापना किसने किया था? तो राजा राम मोहन ने, राजा राम मोहन के सहयोग से किया गया था, 1836 में किया था। बस इतना ही रखिए क्योंकि आपके एग्जाम में यही सब दिखता है। हाँ, यहाँ से हम थोड़ा सा देखना चालू कर देते हैं। लैंड होल्डर्स सोसाइटी का स्थापना किसने किया था? तो इसका जो है बेसिकली ये जो बेसिकली इसको हम अन्य नाम से भी जानते हैं। अन्य नाम क्या है गाइस? जमींदारी एसोसिएशन। और स्थापना कब हुआ था गाइस? 1838 में हुआ था। और कहाँ पे किया गया था? तो कलकत्ता में किया था। उद्देश्य क्या था गाइस? नाम से ही लग रहा है कि लैंड, ठीक है, लैंड होल्डर्स, तो जमींदार का स्वार्थ की रक्षा करना। और स, आ, दूसरा कौन था? सॉरी, संस्थापक कौन था? द्वारकानाथ टैगोर था। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। ना क्वेश्चन पूछा भी जाएगा बेसिकली, लैंड होल्ड सोसाइटी का स्थापना कौन किसने किया था? तो द्वारकानाथ ने किया था, तो आप टिक लगा सकते हैं। ना क्वेश्चन देखिए यहाँ पे गाइस, पूना सार्वजनिक सभा का स्थापना किसने किया था? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं संस्थापक एम जी रानडे ने और जी बी जी बी जोशी ने किया था। और कब किया था? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1870 में किया था। तो कुछ इतना पॉइंट याद रख सकते हैं। इंडियन एसोसिएशन देखते हैं बेसिकली इससे क्या क्या इंपॉर्टेंट है बात वो देखने वाले गाइस। इसका अन्य नाम भारत संघ के नाम से भी जानते हैं कई सारा, मतलब जो इसके बाद क्या होता है सिर्फ और सिर्फ सिर्फ कांग्रेस होता है, ठीक है, मतलब कांग्रेस का स्थापना होता है। और कांग्रेस का स्थापना क्यों होता है वो हम कल देखने वाले हैं। तो अन्य नाम उसको हम भारत संघ के भी नाम से जानते हैं। स्थापना कब हुई थी? 26 जुलाई अठारह सौ छिहत्तर को हुई थी। कहाँ पे हुई थी? कलकत्ता में हुई थी। संस्थापक कौन था? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी था, ठीक है। आनंद मोहन बोस के सहयोग से बेसिकली किया गया था, ठीक है। Indian association. Now British Indian association देखिए संस्थापक कब, स्थापना कब हुआ था? अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन में हुआ था। कहाँ पे? तो कलकत्ता में हुआ था। और संस्थापक सदस्य कौन था? तो राधाकांत देव था। अध्यक्ष कौन कर रहे थे? हरीश चंद्र मुखर्जी बेसिकली और देवेंद्र नाथ कर रहे थे। तो इस देवेंद्र नाथ टैगोर सब कर रहे थे, तो इस चीज़ को याद रख सकते हैं। ना अदर भी नाम है राजेंद्र लाल मित्र भी है। ना आगे हम देखें गाइस सेंट्रल मोमडेन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था? तो यहाँ पे देख सकते हैं अठारह सौ सतहत्तर में कलकत्ता में किया था। संस्थापक कौन था? सर सैयद अमीर अली था। कहाँ पे किया था? मुंबई प्रेसिडेंसी, सॉरी इतना कुछ किया था। इसके बाद आता है गाइस यहाँ पे मेंशन हाईलाइट नहीं किया, मुंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन स्थापना कब हुआ था? तो अठारह सौ पचपन हुआ था। संस्थापक देखो अक्सर एक ही चीज़ पूछता है, डेट कम पूछता है, बस इसका जो संस्थापक है ना ये ज़्यादा पूछता है, ठीक है। अब उद्देश्य क्या था कि ये जितना भी संस्थापना है ना बेसिकली उद्देश्य क्या था कि ऑलरेडी अंग्रेज शासन कर रहा था भारत पे और जनता था, ठीक है। अब जनता को बातों को पहुंचाने के लिए बेसिकली ये सारा क्या कर रहे थे, कई सारे पॉलिटिकल पार्टी होता है ना, जनता का कल्याण करना होता है ना, बस इनका भी एक उद्देश्य यही आप समझ लो कि जनता का कल्याण करने के लिए ये आ, कई तरीका के सभाएं बनाई जाती थी, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाता था। उनका उद्देश्य था कि जनता के कल्याण के लिए बेहतर कुछ करे, बस आप इतना ही समझ लो। इसी तरह काफ़ी ज़्यादा जैसे कि आप देख सकते हैं मुंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनाया गया था और इस किसने बनाया था कि फिरोज शाह मेहता ने बनाया था। और बेसिकली इनका दो अदर भी नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं के टी तेलंगाना और बदरुद्दीन तैयब जी। तो ये सारा आप देख सकते हैं कुछ इतना फैक्ट था और बेसिकली उद्देश्य एक ही था किस तरह जनता के लिए हम अच्छा काम करें, ठीक है। तो ये कुछ आप देख सकते हैं। ना अगर आप लोग Paid Group ज्वाइन करना चाहते हैं गैस तो यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। कल हम लोग देखने वाले हैं अठारह सौ पचासी और यहाँ पे गैस एक साल तो होगा फाइव हंड्रेड है और every day guys every day आप लोग को क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, और twenty question. So thank you, have a nice day, bye bye.